Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, हो चुकी है सुबह की शुरुआत। आज है 21 अक्टूबर, दिन है सोमवार का। और यहाँ पर जो मैंने शाम के टाइम में गेहूँ रखे थे वही बटोर कर रख देते हैं पन्नी में। और थोड़ा सा बेसंदर था, जो भी चीज़ें यहाँ पर रखी हैं वो सारी चीज़ें हटा देंगे। और चांद तो हमारा अभी भी बहुत ज़्यादा चमक रहा है क्योंकि बहुत ही अच्छे से बन गया था। और जब हम चावल से बनाते हैं तो बहुत ही अच्छे से बनता ही है। तो ये मैंने चावल से ही बनाया था शाम के टाइम में। और यहाँ पर फिर साफ़ सफाई कर देते हैं पूरे में। और आज का दिन अच्छा है तो आज ही हम लोग करवा भी खोल देंगे। जो मैंने प्रसाद रखा था करवे में वो भी हम निकाल लेंगे और सभी के यहाँ बांट देंगे। तो अभी नहीं खोलेंगे, नहा लेंगे उसके बाद में खोलेंगे। तो यहाँ की तब तक साफ़ सफाई कर देते हैं। और काफ़ी टाइम हो चुका है क्योंकि कल काफ़ी टाइम हो गया था, लगभग बारह बज गए थे तब जाके हम लेट पाए थे। तो इसी वजह से काफ़ी देरी में उठे हैं और बहुत ज़्यादा थकान भी लग रही है। पूरा दिन व्रत रखने के बाद बहुत ज़्यादा थकान रात को ही लग रही थी और अब तो बहुत ज़्यादा सुबह के टाइम थकान लग रही है, लेकिन फिर भी जो भी काम है थोड़े बहुत वो ख़त्म करते हैं। और अभी हमारी नंदद जी भी उठकर नहीं आई हैं क्योंकि नंदद जी भी कल काफ़ी रात तक जागी हैं, देरी हो गई थी पूजा करने में, तो इसी वजह से काफ़ी लेट हम लोग लेटे थे। और यहाँ की हो चुकी है साफ़ सफाई, बस बाहर की साइड में झाड़ू लगा देते हैं। उसके बाद में जो भी बाकी के काम है, थोड़े से बर्तन भी पड़े हैं क्योंकि बाद में जब हम लोगों ने खाना खाया था तो बहुत सारे बर्तन इकट्ठा हो गए थे और थोड़े बहुत बर्तन पीछे वाले घर में भी रखे थे, तो सारे बर्तन इकट्ठा करके धुल लेंगे। और अभी चाय बनी है तो थोड़े बहुत चाय नाश्ते के भी बर्तन हो गए थे। तो यहाँ पर आ चुका है टंकी का पानी, तो बहुत सारा पानी आ चुका है, तो पानी आ ही रहा है अभी भी। तो मैंने कहा चलो झटपट से जो भी पानी के काम है वो ख़त्म कर लेते हैं। बाकी का पानी मैंने भर कर रख दिया है, सारे डिब्बा और बाल्टी में पानी भर कर रख दिया है। और ज़्यादा बर्तन नहीं है, बस हल्के फुल्के बर्तन हैं थोड़े से ही, तो उनको धुल कर रख देते हैं। और अभी हमारे बहुत सारे काम आज भी बाकी हैं और आज हमें जांच कराने के लिए भी जाना है। उस दिन आप सभी को दिखाया था कि मैंने जांच कराई थी, वहाँ पर आती हैं नर्स दीदी जो कि स्कूल में, तो वहाँ पर भी मैंने जांच करवा ली है। और आज हमारे यहाँ आ रही हैं जो कि मील वाली दीदी, तो मील से जो लोग आते हैं जांच करने के लिए, हर गांव में आते हैं, आप सभी जानते होंगे, तो हमारे यहाँ भी आते हैं। तो आज वहाँ पर जाएंगे जांच करवाने के लिए। तो बस जल्दी से पहले सुबह के जो भी काम हैं वो समेट लेते हैं, उसके बाद में चलेंगे।
और काफ़ी टाइम हो चुका है तो खाना भी हमारा बन रहा है पीछे वाले घर में। आज हल्का फुल्का ही खाना बनाया था क्योंकि जो शाम का खाना थोड़ा सा रखा था, पूड़ी कचौड़ी वगैरह रखी थी, तो सभी ने थोड़ा थोड़ा चाय के साथ में नाश्ता कर लिया है। और कचौड़ी वैसे भी बच जाती हैं। और हमने तो शाम को बिल्कुल थोड़ा ही खाना खाया था क्योंकि भूख तो बहुत तेज़ लगी थी, पर तला हुआ खाना था तो इसी वजह से मैंने बस थोड़ा थोड़ा बहुत ही खाया था और फिर अब सुबह के टाइम खाएंगे। और यहाँ पर आ चुके हैं, कपड़े भी मैंने धुल दिए हैं और नहा भी लिया है, पूजा भी कर दी है। तो कपड़े आज थोड़े से ज़्यादा हो गए थे, मैंने कहा चलो धुल कर डाल देते हैं। कल मैंने जो पैरों में महावर लगाई थी, इसी वजह से हम पॉलीथीन बांध लेते हैं, तो वही सारी महावर जो कलर था वो सारा इसमें बेड शीट में लग गया था, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था बेड शीट। तो मैंने कहा चलो इसको भी धुल कर डाल देते हैं। और जो नई वाली साड़ी है वो मैंने नहीं धुली है। क्यों नहीं धुली है? क्योंकि उसमें जो किनारे में जो मैंने ब्लाउज काटा था तो उसमें अभी तक मैंने पीको नहीं करवा पाया है, तो बहुत ज़्यादा उससे धागे निकल रहे थे, तो इसी वजह से मैंने उसको नहीं धुला है। तो किसी दिन जब पीको हो जाएगा तब हम धुलेंगे उसको। तब तक मैंने जो भी कपड़े थे वो सारे धुल कर डाल दिए हैं। थोड़े कपड़े इधर फैला दिए हैं, थोड़े उधर फैला दिए हैं और जल्दी से ही इन दिनों में कपड़े धुल देते हैं क्योंकि उसके बाद में यहाँ पर फैल जाती हैं मूंगफली। फिर पापा भी बोलने लगते हैं कि सारे कपड़े यहाँ पर मूंगफली के ऊपर पानी टपक रहा है, तो इसी वजह से पहले से ही कपड़े फैला देते हैं, तो तब तक पानी जो भी होता है वो निकल जाता है। और यहाँ पर बुआ बना रही हैं चूल्हा, तो एक तो घर में चूल्हा बनाया है जो कि पीछे वाले घर में, और एक चूल्हा बुआ ने यहाँ पर तैयार कर दिया है। बस ये भी आज बन जाएगा, पूरा चूल्हा बन जाएगा। और चूल्हा जो है ना कि हमारे यहाँ अब तो जो घर पर रखा था वो टूट चुका है, वो भी आप सभी को दिखाया था। तो कमी हो गई है चूल्हे की, तो बुआ ने कहा चलो दो बना लेते हैं। एक थोड़ा सा बड़ा बनाया है जो कि बन चुका है, ये थोड़ा सा छोटा बनाया है। और अब की बार यहाँ पर बगिया में बुआ ने बना दिया है। ये भी बहुत ही अच्छे से चूल्हा बुआ ने बनाया है। तो यहाँ पर बस बन चुका है, ऊपर वाली ही मिट्टी लगा रही हैं बुआ, तो बस मिट्टी लग जाए उसके बाद में सूख जाएगा। फिर हम यही वाला चूल्हा पीछे वाले घर में सेट कर लेंगे। वैसे जो वहाँ पर रखा था चूल्हा वो भी अच्छा है, लेकिन एक ये बन जाएगा तो यही वाला सेट करेंगे। और थोड़ा सा आरोही के पापा ने बोला था कि घी ले लो क्योंकि थोड़ी सी अभी कमज़ोरी लग रही है। उस दिन मैंने खून की जांच करवाई थी, तो वैसे तो सही है, उन दीदी ने बोला है कि अब सही है, लेकिन फिर भी अपना अच्छे से ध्यान रखो। तो मैंने घी ले लिया है, आधा किलो घी लिया है और इसको रख लेंगे तो अच्छे से खाएंगे दो तीन महीने। और वैसे तो आरोही हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा घी खाती है, तो उसको भी जो है ना कि जब भी ध्यान आ जाता है तो घी मांगने लगती है। और इधर हम आ चुके हैं जांच करवाने के लिए, तो यहाँ पर आए हैं, स्कूल के पास में ही आए हैं, तो सभी लोग यहाँ पर बैठे हैं जो लोग भी जांच करवाने के लिए आए हैं। और दीदी गई हैं जांच करवाने के लिए और हमारी जांच हो चुकी है। कुछ टेबलेट वगैरह भी यहाँ पर मिली थी, वो भी आप सभी को दिखाएंगे।
तो वैसे तो जो टेबलेट मिलती हैं, थोड़ी सी कैल्शियम की टेबलेट मिलती हैं और थोड़ी सी आयरन की। तो यहाँ पर तो कम ही मिली थी। ये सा, सारी जो है ना कि टेबलेट हैं जो कि उस दिन भी मिली थी, नर्स दीदी ने दी थी और थोड़ी सी यहाँ पर भी मिली हैं। तो इतनी सारी टेबलेट हैं आयरन और कैल्शियम की और बहुत सारी टेबलेट हम खा भी चुके हैं। तो आयरन की हम रात के समय में खाते हैं और कैल्शियम की दिन में खाते हैं। और इधर अब खोल देते हैं करवा, क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है और सबके घर प्रसाद भी देना है। तो जो ये सींके हैं इनको निकाल कर रख देते हैं साइड में और जो इसमें प्रसाद है वो निकालते हैं। और ज़्यादा मैंने नहीं रखा था, थोड़ा सा ही रखा है। इतना जितना रखा है इतना जो है ना कि सभी के यहाँ हो जाए और सभी लोग घर पर भी सभी को प्रसाद मिल जाए। तो इतना प्रसाद इसमें मैंने रखा था। तो अलग अलग कर लेते हैं और सभी के यहाँ देकर आते हैं। और एक हमारी दीदी जी ने पूछा था कि ये सींकें जो होती हैं ये क्या होता है, और तो ये सींकें जो होती है घास होती है। आप सभी को कभी भी मौका मिलेगा तो दिखाएंगे किससे ये सींकें निकलती हैं। तो उसी से ये सींकें निकलती हैं और पूजा में इनको बहुत ही ज़रूरी होना है, क्योंकि सींकों से ही पूजा होती है। जहाँ तक है मैंने तो सभी के यहाँ देखा है कि सींक से ही पूजा होती है। सात रखो या नौ रखो या फिर ग्यारह रखो, तो मैंने तो सात रखी थी। वैसे तो लाए तो काफ़ी थे, बहुत सारी सींकें बच भी गई थी। और इनसे झाड़ू भी बनाया जाता है, ऐसा नहीं है कि पूजा के काम ही आती हैं, बहुत से लोग झाड़ू भी बनाते हैं। तो हमारे यहाँ झाड़ू तो नहीं बनाई जाती है, लेकिन पूजा के काम ज़रूर आती हैं। और शादी में भी पूजा के काम ही ये सींकें आती हैं। और यहाँ पर उसके बाद में मैंने रख दी थी मूंगफली उबलने के लिए। और ये कुकर हमारा जो है नीचे की साइड में बहुत ज़्यादा हल्का हो गया है, तो इसी वजह से कुछ भी चीज़ें इसमें बनाओ तो जल जाता है। उस दिन दाल चपक गई थी तो वही वाला ये जला है कुकर, आज नहीं चपका है, उस दिन दाल वाला ही है। तो इधर मैंने मूंगफली निकाल ली है, डलिया में रख ली हैं, क्योंकि आरोही के पापा भी आ गए थे जल्दी से ही दुकान से। आज खेत पर काम है, खेत में सिंचाई हो रही है, तो इनको पापा ने फ़ोन कर दिया था तो जल्दी से ही आए हैं। और खाना भी हमारा थोड़ा बहुत बन चुका था, तो वही आरोही के पापा ने कहा कि भूख लगी है तो थोड़ा बहुत खा लें, उसके बाद में जाएं। और साथ में मूंगफली भी हम लोग खाएंगे। और बुआ हैं पीछे वाले घर में, अभी मैंने आरोही के से बोला था कि निकाल कर रख देते हैं, बुआ को भी देकर आओ, क्योंकि सभी लोग जब गरम गरम खाते हैं मूंगफली तो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। वैसे तो ठंडी हो जाती हैं फिर इतना ज़्यादा अच्छी नहीं लगती हैं। और ये कच्ची वाली मूंगफली है जो कि मैंने उबाली है। चूल्हे में डालो तो आग बहुत जल्दी से बुझ जाती है, तो उबाल लो मूंगफली को तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और यहाँ पर हम दोनों लोग खा रहे हैं, आरोही और हम अभी आरोही के पापा खाना खा रहे हैं। और आप सभी ने कल और परसों के ब्लॉग में बहुत प्यारे प्यारे कमेंट किए, हमें बहुत अच्छा लगा। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें।
और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है कि सीप की चूड़ी नहीं पहननी चाहिए। तो जी दीदी, बिल्कुल सही कहा आपने। वैसे तो हम भी नहीं सीप की चूड़ी पहनते हैं, जब भी पहनते हैं तो कांच की चूड़ी ज़रूर पहन लेते हैं या फिर कंगन लगा लेते हैं कांच के। तो वैसे मैंने ख़रीद ली हैं, लेकिन जब भी हम पहनेंगे तो कांच की चूड़ी ज़रूर पहन लेंगे। और एक हमारी दीदी हैं पूर्णिमा दीदी, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं। एक हमारी दीदी पाकिस्तान से हैं अनी, अनीता, वो दीदी भी हमारे ब्लॉग बहुत पसंद करती हैं और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं। और एक हमारी दीदी हैं ज्योति, तो उन्होंने कमेंट किया है कि आप अब की बार जब भी मेला जाना तो एक कुक्की लेके आना रोटी बनाने के लिए। तो जी दी, वैसे तो कुछ समझ में हमें नहीं आ रहा है कि ये कुक्की क्या होता है, आप हमें दोबारा से बताएं। तो हो सकता है अगली बार जब भी हम जाएंगे तो ज़रूर लेकर आएंगे। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, उन्होंने कमेंट किया है कि पुताई आप कर रही हो और महक हमें आती है और बहुत ही मिट्टी की अच्छी हमें महक आती है और आपको काम देखकर हमें बहुत अच्छा लगता है। तो thank you so much दीदी, इसी तरह आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है कि सुनीता यस एस ऑफिशियल वाली बहन को भी आप सपोर्ट कीजिए। तो जी दीदी, बिल्कुल हम सपोर्ट करते हैं, हम उनके वीडियो भी देखते हैं, कभी तो कमेंट कर कर देते हैं, कभी नहीं कर पाते हैं। तो जो दोस्त हमारे हमारे चैनल से जुड़े हैं, जो दोस्त उनके वीडियो नहीं देखते हैं सुनीता दीदी के, तो आप सभी भी जाइए, उनके वीडियो भी बहुत ही प्यारे आते हैं, जो कि मिट्टी ही मिट्टी के ही काम दिखाती हैं दीदी वो भी। और हम उनके रोज़ वीडियो देखते हैं और बहुत ही अच्छे से उनके वीडियो देखते हैं। तो आप सभी दोस्तों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का जितना भी हम धन्यवाद करें उतना कम है। और इधर आप सभी से हम मिले हैं, यानी कि दूसरे दिन, तो यहाँ पर मैंने बनाई थी मशरूम की सब्ज़ी। तो वैसे तो इन दिनों में तेल मसाले वाली सब्ज़ी खाने का मन तो हमें नहीं होता है बिल्कुल भी, लेकिन आरोही के पापा जो है ना कि इनको मशरूम बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो बस हल्के से मैंने मसाले डाले थे आज सब्ज़ी में, थोड़े बहुत मसाले ही डालेंगे और बना लेते हैं इसको। तो यहाँ पर मैंने इनको अच्छे से काट लिया है, सारी तैयारी कर ली है, बस अब छौंकना बाकी है सब्ज़ी को, तो छौंक देते हैं। और तेल भी बहुत ही कम ही मैंने डाला था, क्योंकि तेल मसाले की चीज़ें जो भी हम खाते हैं बहुत ज़्यादा हमें नुकसान करती हैं। तो कभी-कभी तो ऐसा लगने लगता है कि बहुत ज़्यादा पेट में गैस बनती है, कभी तो उलझन पड़ने लगती है। अब पड़ने लगी है, वैसे तो पहले जो दो तीन महीने थे तब तो कुछ भी दिक्कत नहीं थी, लेकिन अब जो है ना कि दिक्कत बढ़ने लगी है। अगर नॉर्मल खाना खा रहे हैं एकदम से कम तेल वाला और हल्का फुल्का, तब तो कोई दिक्कत नहीं होती है। और जितना भी हम तेल मसाले वाली चीज़ें खाते हैं बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। इसी वजह से हम कुछ भी चीज़ें ना तो बाज़ार से मंगवा कर खाते हैं, जैसे वैसे पसंद तो है, सभी को पसंद होती हैं, जैसे ये चीज़ें तली वाली टिक्की समोसा पकौड़ा, ये सारी चीज़ें बहुत ही पसंद आती हैं हमें भी, लेकिन हम कभी भी नहीं मंगवाते हैं।
और यहाँ पर मसाले मैंने सारे भून लिए हैं। उसके बाद में डाल देते हैं मटर और अच्छे से इसको कौर लेते हैं। उसके बाद में डाल देंगे मशरूम। तो बस ऐसे ही मैंने बस सिंपल तरीके से बिल्कुल सब्ज़ी बना ली है और हरा धनिया भी मैंने काट कर रख लिया है। तो बना लेते हैं सब्ज़ी और उसके बाद में अभी रोटियाँ भी सेंकनी हैं तो रोटियाँ भी सेंक लेंगे। और थोड़ा सा आज जल्दी ही था क्योंकि मैंने कहा जल्दी से खाना बन जाए, उसके बाद में आराम करेंगे। और अभी भी थकान हमें लग रही है क्योंकि अभी भी थकान हमारी दूर नहीं हुई है। वैसे व्रत व्रत तो हमारा बहुत ही अच्छे से हो गया था, आप सभी ने भी देखा था, बहुत ही अच्छे से व्रत हो गया था। और वैसे डर लग रहा था कि कैसे हो पाएगा व्रत, इतना जो है ना कि चौबीस घंटे का व्रत हो जाता है। और ये चीज़ हमें मालूम नहीं थी कि ये चीज़ हमें बाद में मालूम पड़ी कि छः बजे से व्रत स्टार्ट स्टार्ट हुआ था। और ये चीज़ अगर मालूम होती तो इस बार पहले कुछ ना कुछ खा लेते, लेकिन हमारे यहाँ कोई खाता नहीं है तो इसी वजह से थोड़ा सा वो लगा रहता है कि रहने देते हैं, कोई नहीं, एक व्रत पड़ता है तो हो जाएगा आराम से। और यहाँ पर मैंने छौंक दी है सब्ज़ी, तो सब्ज़ी हमारी बन गई थी। उसके बाद में मैंने रख दिया है दूध उबलने के लिए। तो दूध भी हम शाम के टाइम में ही उबाल कर रख लेते हैं। वैसे तो फ्रिज हो तो फ्रिज में रख लो ऐसे ही, लेकिन अगर कच्चा दूध हम रख देते हैं तो ख़राब हो जाता है। कई बार हम रख चुके हैं तो शाम को ही खौला कर दूध को रख लेते हैं। और इधर सेंक लेते हैं रोटियां। आज थोड़ा सा ही ब्लॉग बना पाया था क्योंकि आज बहुत ज़्यादा थकान लग रही थी और अभी भी हमें बहुत ज़्यादा थकान लग रही है। वैसे तबीयत तो बिल्कुल ठीक है हमारी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बस थकान लग रही है। अच्छे से सो भी नहीं पाए हैं और आज भी दिन में अच्छे से नहीं सो पाए हैं। थोड़ी बहुत देर के लिए आराम तो कर लिया था लेकिन सो नहीं पाए हैं। जब तक अच्छे से नींद नहीं पूरी होगी तब तक थकान नहीं दूर होगी। और बस व्रत रखने के कारण ही ये थकान लग रही है। वैसे तो मैंने कुछ काम भी नहीं की वजह से थकान लग रही है। पूरा दिन भूखा भूखे रहो तो बहुत ज़्यादा थकान वैसे भी लगती है और इस हालत में और भी ज़्यादा। तो यहाँ पर बस थोड़ी सी रोटियाँ और बाकी की रह गई हैं सेंकने के लिए और अभी हमारे चौका बर्तन के काम बाकी हैं। तो जो भी हम शाम के टाइम में जो भी काम कर पाएंगे चौका बर्तन के वो कर देंगे, नहीं तो फिर सुबह के टाइम करेंगे क्योंकि थकान तो अभी से ही बहुत ज़्यादा लग रही थी जितने टाइम हम रोटियां बना रहे थे। और आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें। कल फिर मिलेंगे एक अच्छे से ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों।